नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News. मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। रुख करेंगे छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश से जुड़ी बड़ी खबरों की ओर। अवैध रेत खनन के मामले के खिलाफ अब सीएम भूपेश बघेल ने सख्त कार्रवाई के निर्देश जारी कर दिए हैं। सीएम बघेल ने दो टूक कह दिया है कि एक अवैध रेत खनन को रोकने के लिए कलेक्टर एसपी की व्यक्तिगत ज़िम्मेदारी होगी। सीएम ने सख्त चेतावनी के लहजे में कहा कि कार्रवाई नहीं होने पर अधिकारियों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई की जाएगी। और छत्तीसगढ़ में लंबे समय से मंत्रिमंडल विस्तार की चर्चा चल रही थी, लेकिन बताया जा रहा है कि सीएम बघेल कभी भी अपनी टीम में बदलाव कर सकते हैं। बताया जा रहा है कि मंत्रिमंडल विस्तार के लिए सीएम बघेल कांग्रेस आलाकमान से हरी झंडी का इंतज़ार कर रहे हैं। इस बीच वो निजी दौरे पर बिलासपुर पहुँचे थे, जहाँ उन्होंने मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर एक बड़ा बयान दिया। बता दें आपको कि था बिलासपुर पहुँचे मुख्यमंत्री भूपेश बघेल से जब मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि बजट सत्र के बाद इस पर विचार करेंगे। बजट सत्र के बाद ही मंत्रिमंडल विस्तार पर चर्चा की जाएगी। फ़िलहाल अभी इस पर कोई चर्चा नहीं है। दरअसल माना यह जा रहा है कि जल्दी ही छत्तीसगढ़ में मंत्रिमंडल का विस्तार हो सकता है, जिसमें कुछ नए चेहरों को मौका दिया जा सकता है। तो वहीं उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर बीजेपी पर निशाना भी इस दौरान उन्होंने साधा है। यूपी जाते वक्त उन्होंने कहा कि पहले चरण में आगरा और मेरठ में चुनाव है, दोनों जगह मुझे ही प्रचार की ज़िम्मेदारी दी गई है, उसी के लिए यूपी जा रहा हूं। तो वहीं यूपी चुनाव में कई कांग्रेसियों के द्वारा पार्टी छोड़े जाने पर उन्होंने जवाब दिया कि चुनाव के समय ये सब चलता है, भाजपा के लोग कहीं जा रहे हैं, सपा के लोग कहीं जा रहे हैं, चुनाव के समय ये आया गया राम चलता रहता है और जो लोग गए हैं उन्हें शुभकामनाएँ। और इसी बीच सीएम शिवराज सिंह चौहान आज 28 जनवरी 2022 को प्रधानमंत्री आवास योजना में तीन लाख पचास हजार हितग्राहियों को स्वीकृत नवीन आवासों के लिए उनके खाते में प्रथम किश्त की 875 करोड़ रुपए की राशि अंतरित करेंगे। उम्मीद लगाई जा रही है कि इतनी बड़ी संख्या में योजना के हितग्राहियों को देश में पहली बार राशि का अंतरण किया जाएगा और अब तक करीब तेईस दशमलव शून्य सात लाख आवास पूर्ण हो चुके हैं। आज शुक्रवार को सीएम शिवराज सिंह चौहान कुशाभाऊ ठाकरे हॉल में भोपाल में होने वाले इस कार्यक्रम में हितग्राहियों के खाते में ये पैसे डालेंगे, साथ ही वर्चुअली उनसे संवाद भी करेंगे। प्रमुख सचिव पंचायत और ग्रामीण विकास उमाकांत उमराव ने बताया है कि इस महत्वाकांक्षी योजना में अभी तक मध्य प्रदेश के लगभग तेईस लाख सात हजार से अधिक ग्रामीण परिवारों को अपना घर मिल चुका है। ये सभी ऐसे परिवार हैं जिनके पास घर नहीं था, लेकिन कच्चे जीर्ण शीर्ण घरों में वो निवास कर रहे थे।
तो वहीं छत्तीसगढ़ के जांजगीर चांपा जिले में बमनडीहा पुलिस को एक बड़ी सफलता मिली है, जहां देशी शराब तस्कर करने वाला आरोपी गिरफ्तार किया गया। दरअसल पूरा मामला आपको बता दें कि सामने आया है, जहां पर पुलिस को मुखबिर से ये सूचना मिल रही थी कि इस क्षेत्र में देसी महुआ शराब तस्कर किया जा रहा है और इसी सूचना के आधार पर बमहंडीह पुलिस ने विनोद यादव के घर पर दबिश देकर तलाशी की, तो वहीं विनोद यादव के घर से 55 पाव देशी शराब बरामद हुई है। इस पर पुलिस ने आरोपी विनोद यादव के खिलाफ आबकारी एक्ट के तहत अपराध दर्ज कर उसे गिरफ्तार करके न्यायिक रिमांड पर जेल भेज दिया है।
श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय के द्वारा जुआ सट्टा और मादक पदार्थों के विरुद्ध निर्देश के परिपालन में बमनीडी थाना के अंतर्गत यह प्रकरण मिला है। इस प्रकरण में बमनडी के निवासी आरोपी विनोद उर्फ नेम्बो यादव बाईस जिसके घर से पचपन पाव देशी प्लेन शराब मिला जो बिक्री के लिए रखा हुआ था और उसके पास न तो कोई दस्तावेज था, जिस पर से आबकारी अधिनियम चौंतीस दो के तहत अपराध पंजीबद्ध किया गया और न्यायिक रिमांड में भेज दिया गया है। श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय के।
तो वहीं आगे बढ़ेंगे अगली खबर की ओर। जांजगीर चांपा जिले के नवागढ़ ब्लॉक में एक मिर्जा धान मंडी के प्रभारी शिवशंकर साहू द्वारा धान के बारे में मरूम गुट्टी रेत मिलाकर प्रशासन को लाखों रुपए का चूना लगाने का एक मामला सामने आया है, जहां ये चूना लगाने की फिराक में था। जिस वक्त Aaryaa News की टीम प्रमुखता के साथ इस पूरे मामले को प्रकाशित किया गया, जिसके बाद कलेक्टर ने तत्काल ही मंडी प्रभारी को निलंबित कर दिया है और उसके ऊपर एफआईआर भी दर्ज करने के निर्देश दिए गए। आपको बता दें कि ये पूरा मामला काफी समय से चल रहा था और इस पर Aaryaa News की टीम ने सक्रियता के साथ इस खबर को चलाया और इसके बाद ही जो तमाम अधिकारी हैं, आला अधिकारी, उनकी नींद टूटी और इसके बाद इस पूरे मामले को संज्ञान में लेते हुए इस पर कार्रवाई की गई है। आपको बताते चले कि धान मंडी से जुड़ी ये खबर है, जहां पर सरकार को पलीता लगाने की ये खबर सामने आई है। ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता पप्पू यादव हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनसे विस्तार से समझेंगे इस पूरे मामले के बारे में। पप्पू यादव, आपसे जानना चाहते हैं इस मामले को लेकर अब क्या कुछ कार्रवाई सामने आ रही है?
जी, हम आपको बता दें कि लगातार मिर्जा धान मंडी शिवशंकर साहू द्वारा प्रशासन को पलीता लगाने का काम किया जा रहा था, जहां धान में मुरुम मिलाकर प्रशासन को बोरे में भरकर भेजा जाता। इस मामले की जब सूचना Aaryaa News की टीम को मिली तो इस, इस खबर को प्रमुखता से प्रकाशित, जिसके बाद कलेक्टर ने इसे संज्ञान में लेकर तत्काल उसे प्रभाव से निलंबित कर दिया और उसके ऊपर एफआईआर दर्ज करने के भी आदेश जारी कर दिए।
तो अब इसके अलावा और कौन कौन से नाम सामने आ पा रहे हैं और कितने लोग इस पूरे मामले में संलिप्त बताए गए?
जी, हम आपको बता दें कि इस मामले में मुख्य रूप से मंडी प्रभारी शिवशंकर का ही नाम सामने आ रहा है। इससे पूर्व में भी जब कटौत धान मंडी में प्रभारी थे, इससे पहले भी वो मुरुम मिलाकर इस प्रकार से प्रशासन को चूना लगाने का काम किया जा रहा था। यह मामला इसका दो बार सामने आया, फिर भी उसे मंडी प्रभारी बनाया जाता है। कहीं न कहीं इस मामले में प्रशासन की भी मिली भगत सामने आ रही है।
जी पप्पू यादव, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि कब से चल रहा था ये पूरा मामला, जो चूना लगाने का ये मामला चल रहा है जिसे उजागर किया गया है?
जी, जब से खरीदी प्रारंभ हुआ तब उठाव हो रहा था, उसी बीच में क्या है धान खरीदी प्रभारी रात को यह सभी कारनामों को अंजाम दे रहे थे। रात में अमालों के द्वारा रेत और गिट्टी को धानों में मिलाया जाता था और फिर प्रशासन को भेजा जा रहा था।
जी चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद पप्पू यादव आपका इस तमाम खबर पर जानकारी देने के लिए। दर्शकों को बता दें कि कार्रवाई इस पूरे मामले पर की गई है और कलेक्टर ने जो है निलंबित कर दिया है और इसके साथ साथ अभी भी इस पूरे मामले को लेकर जांच चल रही है। कई और नाम सामने आने की भी इस वक्त संभावना जताई गई। आपको बता दें, ग्राम पंचायत खजूरी मांडा का ये पूरा मामला है, जहां पर धान को लेकर एक बड़ा भ्रष्टाचार यहां पर सामने आया है, जिसके बाद कार्रवाई इस वक्त जारी है। और इसी के साथ आगे बढ़ेंगे, जांजगीर चांपा जिले के शिवरीनारायण पुलिस को भी एक बड़ी सफलता यहां पर हाथ लगी है, जहां नौ जुआरियों को गिरफ्तार करने के साथ ही उनके पास से करीब चौहत्तर हजार सत्तर रुपए बरामद किए गए। दरअसल जिले में अवैध जुआ सट्टा पर रोक लगाने के लिए पुलिस अधीक्षक ने निर्देश दिए हैं और इसी दौरान शिवरीनारायण पुलिस ने मुखबिर की सूचना के आधार पर शिवरीनारायण थाना क्षेत्र में बड़ी कार्रवाई यहां पर की गई, जहां नौ जुआरियों को गिरफ्तार करने के साथ ही उनके पास से पैसे भी बरामद किए गए। सभी जुआरियों को जुआ एक्ट के तहत कार्रवाई कर जेल भेजा गया है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं ये तमाम जुआरी हैं जिन्हें मौके पर से गिरफ्तार किया गया। साथ ही इनके पास से करीब सत्तर हजार से ज्यादा का जो है नकदी बरामद की गई है। और इसके साथ ही आपको बताते चलें, दरअसल पूरे इलाके में पुलिस सघनता के साथ जो है चेकिंग कर रही है और इसके साथ ही सतर्कता के साथ जुआरियों पर नकेल कसने के लिए पुलिस की तरफ से कार्रवाई की जा रही है लगातार। और इसी दौरान पुलिस ने इन तमाम जुआरियों को मौका वारदात से गिरफ्तार किया है। बता दें कि मुखबिर की सूचना मिली थी जिस पर पुलिस ने कार्रवाई की और इन जुआरियों को रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया है और इसी के साथ ही उनके पास से नकदी भी बरामद की गई। इसी खबर पर ज्यादा चर्चा के लिए, ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता पप्पू यादव एक बार फिर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। पप्पू यादव, आपसे जानना चाहेंगे करीब कितने जुआरियों को वहां पर गिरफ्तार किया गया है?
जी, हम आपको बता दें कि शिवनारायण थाना क्षेत्र में लगातार जुए का फल लगाकर खेला जा रहा था। इस मुखबिर की सूचना लगातार पुलिस अधीक्षक को पहुंच गई थी। इस मामले में शिवनारायण पुलिस सक्रिय बरतते हुए नौ दबिश दी, जहां नौ जुआरी उनके हाथ लगे, वह चौहत्तर हजार सत्तर रुपए पैसे भी बरामद किए। लेकिन परंतु कहीं ना कहीं कार्रवाई पर पुलिस प्रशासन के ऊपर भी कई सवाल व निशान खड़े कर रहे हैं। इस कार्रवाई के बावजूद भी आखिरकार इतने कम जुआरी कैसे बरामद होते और उन्हें किसी प्रकार का वाहन भी जब्त नहीं किया गया।
जी पप्पू यादव, जानना चाहेंगे कि सभी लोग वहां से गिरफ्तार हुए हैं या कुछ भागने में भी सफल रहे या और क्या कुछ तैयारियां या क्या कुछ कार्रवाई चल रही है पुलिस की तरफ से?
जी, जैसे ही पुलिस से दबिश वहां पर दिया गया तो थोड़े जुआरी, नौ जुआरी केवल हाथ लगे, बाकायदा पंद्रह से बीस जुआरी वहां से भागते हुए नजर आए। साथ ही साथ इन जुआरियों से जो पुलिस प्रशासन ने किसी प्रकार का वाहन जब्त नहीं किया, जो कि कहीं ना कहीं यहाँ पर पुलिस प्रशासन के ऊपर सवाल या निशान खड़े गए। आखिरकार इतने बड़े जुए फड़ लगाकर खेला जा रहा था, वहां से आखिरकार जब्त वाहन क्यों नहीं किया गया।
हम्म, आगे क्या कुछ कार्रवाई की उम्मीद लगाई जा रही है पप्पू यादव?
जी, इस मामले में हमने सूर्यनारायण थाना प्रभारी से बात की तो उनके द्वारा बोला गया कि अगर इस प्रकार की सूचना अगर मिलेगी तो हमारे द्वारा तत्पर कार्रवाई की जाएगी और ऐसे जुआरियों को बख्शा नहीं जाएगा। लगातार हमने टीम लगा दी गई है और इनके पताशाही में मुखबिर भी लगा दिया गया। जैसे ही हमें सूचना मिलता है आगे की कार्रवाई जारी रहेगा।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद इस तमाम जानकारी के लिए। दर्शकों को बता दें, यहाँ नौ जुआरियों को गिरफ्तार किया गया है। साथ ही कुछ जुआरी ऐसे भी थे जो मौके से पुलिस को आता देख भाग निकले हैं। फिलहाल पुलिस की तरफ से सतर्कता के साथ कार्रवाई को आगे बढ़ाया जा रहा है और इसी के साथ ही जुआरियों पर नकेल कसने की जो कार्रवाई है पुलिस की तरफ से वो की जा रही है। आपको बता दें, फिलहाल पुलिस ने नौ जुआरियों को गिरफ्तार किया है। यहाँ शिवनी नारायण का जो है पूरा ये मामला है, जहां शिवरी नारायण पर पुलिस ने ये कार्रवाई करते हुए नौ जुआरियों को गिरफ्तार किया है और इन पर धाराएं लगाकर इन्हें गिरफ्तार किया गया और सजा इस वक्त काटेंगे ये। अब इसके साथ ही सघनता के साथ चेकिंग अभियान पुलिस की तरफ से लगातार किया जा रहा है। रुक करेंगे अपनी अगली खबर की ओर। जांजगीर चांपा जिले में मलक खोदरा में विकासखंड कई ग्राम पंचायतों ने बिना अनुपाती प्रमाण पत्र के ग्रामीणों को सड़क किनारे और आसपास में जिस तरीके से कंपनियों द्वारा राखंड टप कर दिया गया है। उपरोक्त संबंध में अपनी संवेदनशीलता से क्षेत्रीय अधिकारी छत्तीसगढ़ पर्यावरण संरक्षण मंडल द्वारा कार्रवाई करते हुए RKM power Zen private limited Uchpinda को दोषी पाकर करीब नवासी लाख चालीस हजार का जुर्माना लगाया गया है। उन्हें चेतावनी भी दी गई कि इसके बावजूद भी मालखरौदा जनपद पंचायत के अंतर्गत आने वाले ग्राम पंचायती कलमी के गौठान के पास इन दोनों सड़कों पर ट्रिप अवैध रूप से राखड़ डंप करके रखा गया था।
कलमी तहसील मालखरौदा में शिकायत प्राप्त हुआ था कि कलमी ग्राम पंचायत में राखड़ फ्लाई ऐश जो राखड़ है उसको डंपिंग किया गया है। उक्त संबंध में हल्का पटवारी आरआई को जांच हेतु बुलाया गया था और जांच प्रतिवेदन लिया गया और वास्तविक स्थिति वहाँ पे फ्लाई ऐश राखड़ डंप होना पाया गया और उसके संबंध में प्रतिवेदन तैयार करके एसडीएम मैडम को प्रेषित कर दिया गया है और एसडीएम शक्ति से जैसे ही प्रतिवेदन में उल्लेख।
खबर मंदसौर से है, जहाँ मंदसौर जिले के खजूरी मांडा ग्राम पंचायत में समस्याओं का अंबार देखने को मिल रहा है, जहाँ पर 14 लाख की शाला भवन में ग्रामीणों को शौच के लिए जाना पड़ रहा है। तो वहीं सरकार गाँव को साफ, स्वच्छ और जन कल्याणकारी योजनाओं को मजबूत बनाने में लगी है। इसके बावजूद भी सरकार के ही नुमाइंदे सरकार के इन सपनों को कतई साकार नहीं होने देते। ताजा मामला सामने आया है मंदसौर जिले के ग्राम पंचायत खजूरी मांडा से, जहाँ इन दिनों समस्याओं का इस वक्त अंबार देखने को मिल रहा है। इसी की वजह से ग्रामीण बेहद परेशान है। तो वहीं बिलाईगढ़ के दशहरा मैदान के पास स्थित एक तालाब से लापता युवक की लाश बरामद हुई है। आज बता दें आपको कि आज तीसरे दिन बाद उसकी तालाब से तैरते हुए शव को देखा गया। पिछले तीन दिनों से मृतक को उसी तालाब में तलाशा जा रहा था। बताते चलें कि प्रेम प्रसंग के चलते मृतक के साथ मारपीट हुई थी और मारपीट करने वाले संदेह आरोपियों को जो है इस पर कार्रवाई चल रही है और आरोपियों ने बताया कि उन, उसी अनुसार तालाब में कूदने के बाद मृतक लापता हो गया था, जिसके बाद से ही बिलाईगढ़ पुलिस दो दिनों से आपदा मोचन टीम, गोताखोर और एसडीआरएफ टीम के द्वारा वाटरप्रूफ कैमरों के साथ ही तलाशी की जा रही थी, लेकिन आरोपियों के पास से फिर से जानकारी मिली और पुलिस हिरासत में आरोपियों को लेकर पूछताछ की गई और जानने का प्रयास किया गया कि इस घटना को अंजाम देने में तक लगभग कितने लोग शामिल थे। साथ ही मृतक को इतने दिनों से कहां छिपाकर रखा गया था, इसकी भी जानकारी लेने की कोशिश की गई। तो वहीं मृतक के परिजनों का भी आरोप है कि उनकी हत्या कर कहीं छिपा कर रखा गया था, जिसे आज तालाब में लाकर फेंक दिया गया। परिजन अब आरोपियों के प्रति कड़ी कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। फिलहाल पुलिस तीन संदेह आरोपियों से पूछताछ कर रही है।
जानकारी अभी सवेरे छः बजे पता चला है, कहीं मार के तो दूसरे जगह ले गया था, अभी रात में ला के डाल दिया है। तो अभी सवेरे छः बजे जानकारी मिला, तो इसका कार्रवाई मैंने कड़ी से कड़ी से होना चाहिए। कि राकेश और हिमांशु राकेश ने बुलाकर, फोन से बुलाकर मारपीट किया है।
क्यों मारपीट किए थे?
और हम लोग नहीं जान रहे सर, मैंने क्या नाम से मारपीट किया है।
बिलाईगढ़ के दो लड़के रवि और हिमांशु करके दोनों लड़के मारपीट करके तालाब में लाए थे। और इन लोगों का कहना था कि मारपीट करने के बाद हमारे चंगुल से छूटने के बाद तालाब में कूद गया था, पानी में डूब गया था, जिसे हम एनडीआरएफ टीम और अपना जिला से गोताखोर को बुला करके काफ़ी तेईस तारीख से लगातार प्रयास कर रहा था डेड बॉडी ढूंढ।
वहीं छत्तीसगढ़ में बीते 24 घंटे में कोरोना के करीब 4,645 नए पॉजिटिव मरीज मिले हैं। 19 संक्रमितों की इस दौरान मौत हो गई और प्रदेश में 14 जिलों में 100 से कम मरीज मिले। राजधानी रायपुर की बात की जाए तो करीब सात सौ चौहत्तर और दुर्ग में सबसे अधिक आठ सौ तिरानवे नए कोविड संक्रमित मरीज मिले। रायपुर में ओमिक्रॉन के छह नए केस मिले, इनमें से कोई विदेश से नहीं लौटा है, जबकि विदेश से लौटने वालों के संपर्क में इनके आने की भी कोई जानकारी नहीं मिली। और अब स्वास्थ्य विभाग की टीमें कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग कर रही हैं। छत्तीसगढ़ में एपिडेमिक कंट्रोल के डायरेक्टर डॉक्टर सुभाष मिश्रा ने जानकारी दी कि जिन लोगों की रिपोर्ट ओमिक्रॉन पॉजिटिव आई है वो सभी अब ठीक हो चुके हैं। उनको होम आइसोलेशन में रखकर इलाज किया गया था। इसी के साथ ही प्रदेश में ओमिक्रॉन पॉजिटिव पाए जा चुके लोगों की संख्या अब बढ़ करके तिरालीस हो गई है। छत्तीसगढ़ में एपिडेमिक कंट्रोल के डायरेक्टर डॉक्टर सुभाष मिश्रा ने बताया है कि ओमिक्रॉन का संक्रमण एक और केस की पुष्टि हुई है। रायपुर के तेलीबांधा इलाके में ये 17 साल की लड़की 28 दिसंबर को यूनाइटेड अरब अमीरात से लौटी थी और इस समय उसकी कोरोना जांच नेगेटिव आई थी। सात दिन क्वारंटीन में रखने के बाद दोबारा टेस्ट हुआ तो वो पॉजिटिव मिली। उसके बाद उसके सैंपल जांच के लिए भुवनेश्वर भेजे गए और अब उसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। और इसी के साथ ही फिलहाल के लिए बुलेटिन में इतना ही। आप देखते रहिए Aaryaa News.